दोस्तों, तरबूज जितना मीठा होता है, उतना ही मज़ा खाने में आता है। लेकिन आजकल मार्केट में इंजेक्शन वाले तरबूज मिल रहे हैं, जिन्हें खाने से हमारी तबीयत ख़राब हो सकती है। कहीं आप भी अपनी सेहत के साथ खिलवाड़ तो नहीं कर रहे हैं। हमारे साथ इस वीडियो में बने रहें। आपको सही से समझ आ जाएगा कि जो तरबूज आप खा रहे हैं, वो इंजेक्शन वाला है या फिर नेचुरल तरीके से पकाया हुआ है। दोस्तों FSSAI ने यह बताया है कि तरबूज के अंदर इंजेक्शन से एरिथ्रोसिन नामक केमिकल डाल दिया जाता है। यह केमिकल एक तरह की लाल डाई होता है। इस डाई को कई लोग मिठाई, कैंडीज, ड्रिंक्स में भी मिलाते हैं। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने फलों के अंदर इस तरह के खतरनाक डाई को मिलाने से मना कर रखा है। अब सवाल यह उठता है कि आप ये जानेंगे कैसे कि जो तरबूज आप खरीद कर लाए हैं वो नकली है या फिर असली। इसके लिए आप तरबूज को दो हिस्सों में बराबर काट लें। इनमें से एक हिस्सा लें और इस हिस्से के ऊपर रुई की एक छोटी बॉल बनाकर इसके लाल गूदे पर अच्छे से रगड़ें। अगर आपकी रुई पर किसी तरह का रंग नहीं चढ़ता है तो यह तरबूज पूरी तरह से नेचुरल है। इस तरबूज को पकाने के लिए किसी भी तरह का केमिकल यूज़ नहीं किया गया है। ऐसे में इसके मीठे होने की संभावना सबसे अधिक होती है। अब यह जानते हैं कि केमिकल से पकाए तरबूज की पहचान कैसे करें। अगर तरबूज के टुकड़े पर रुई की बॉल रगड़ने से रुई का रंग लाल हो जाता है तो इसे केमिकल से पकाया गया है। यह आपकी सेहत के लिए खतरनाक हो सकता है। अगर आप केमिकल से पके हुए तरबूज का सेवन करते हैं तो आपको उल्टी, पेट दर्द, दस्त, जी मिचलाना, भूख न लगना आदि समस्याएं हो सकती हैं। कुछ शोध बताते हैं कि लंबे समय तक इसका सेवन थायराइड जैसी बीमारी का भी कारण बन सकता है। और अगर आप नेचुरल तरीके से पके हुए तरबूज का सेवन करते हैं तो यह आपको गर्मियों में डिहाइड्रेशन से बचाता है। यह वजन को मैनेज करता है और कैंसर जैसी बीमारी के खतरे को भी कम करता है। तो दोस्तों, इस तरह से आप केमिकल से पके हुए और नेचुरल तरीके से पके हुए तरबूज पहचान कर सकते हैं और उसके नुकसान और फायदे भी जान सकते हैं। सेहत से जुड़ी ऐसी तमाम जानकारियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।